Welcome to InfiMath.
इस वीडियो में हम लोग Sine function के बारे में जानेंगे। Sine function सबसे पहले हमें स्कूल में ही मिल जाता है, नाइन्थ क्लास की trigonometry में। Sine function का जो डेफिनेशन नाइन्थ क्लास में हम लोग पढ़ते हैं वो दिया जाता है। मान लीजिए आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है और ये एंगल जो है वो थीटा है, तो इस एंगल से जो एडजेसेंट साइड है वो कहलाता है एक बेस, और जो सबसे बड़ी साइड है जो हाइपोटेनस वो कहलाती है एच। यानी ये हो गया एच, ये हो गया बेस, और इस एंगल के जो अपोजिट साइड होता है उसे हम लोग परपेंडिकुलर कहते हैं। तो Sine जो डिफाइन किया जाता है राइट एंगल ट्रायंगल में वो डिफाइन किया जाता है पी बाय एच, और ये डेफिनेशन ही ज़्यादातर हम लोगों के दिमाग में रहता है। उसी तरह कॉस को डिफाइन किया जाता है बी बाय एच, और इस दोनों की मदद से हम एक इंपॉर्टेंट फार्मूला ड्राइव कर सकते हैं जो कि है sine square theta plus cos square theta equals to P by H square plus B by H square equals to P square plus B square divide by H square. और पाइथागोरस थ्योरम से ये हो जाएगा एच स्क्वायर के बराबर, तो यहाँ पर हो जाएगा H square divide by H square, और ये वो होता है वन। और Sine थीटा और cos theta other trigonometric function और आइडेंटिटी का बेस बनता है। तो यानी Sine थीटा और कॉस थीटा की मदद से आप tan, cosec, sec and cot theta define कर सकते हैं। साथ ही साथ जो ये इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है इससे आप और दोनों आइडेंटिटी भी ड्राइव कर सकते हैं। तो ये है Sine थीटा जो हमें स्कूल में पढ़ाया जाता है। अब देखिए इस Sine थीटा में क्या प्रॉब्लम है, इसे हम लोग समझते हैं। तो देखिए Sine थीटा का क्या मतलब है। मान लीजिए आपको कोई सी एंगल का Sine थीटा निकालना, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा इस मेथड में। सबसे पहले आपको थीटा एंगल को लेते हुए एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना होगा और फिर उसका परपेंडिकुलर मेजर करना होगा, हाइपोटेनस मेजर करना होगा और ये रेशियो लेना होगा पी बाई एच। तो इस तरह हम लोग Sine थीटा निकाल सकते हैं। अब इस मेथड में प्रॉब्लम है कि ये जो थीटा एंगल है वो मिनिमम कहाँ तक हो सकता है। तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल का जो मिनिमम एंगल हो सकता है, अगर ये हाइपोटेनस बिल्कुल यहाँ पर हो जाए तो मिनिमम एंगल क्या हो सकता है, मान लीजिए जीरो हो सकता है। हालांकि एकदम जीरो होगा तो भी ट्रायंगल नहीं बनेगा, लेकिन लिमिटिंग केस में हम लोग एज्यूम कर सकते हैं कि ये जीरो हो सकता है। और अधिकतम एंगल कितना हो सकता है, तो अधिकतम एंगल चूंकि ये एंगल 90 है और एक ट्रायंगल में हम लोग जानते हैं 180 डिग्री होता है, तो मैक्सिमम पॉसिबल एंगल जो है वो है 90। तो ये एंगल अधिकतम कितना हो सकता है, वो भी लिमिटिंग केस में 90 हो सकता है। यानी इस डेफिनेशन से sine theta equal to P by H से हम लोग जो थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं वो बस जीरो से लेकर 90 डिग्री के बीच ही निकाल सकते हैं। तो बाकी एंगल के लिए साइन थीटा क्या होगा, तो ये हमें इस ये जो डेफिनेशन है इससे नहीं पता चलेगा। तो इससे हम लोग साइन थीटा का जो वैल्यू है ज़ीरो टू नाइन्टी के अलावा नहीं बता सकते और इसलिए हमें साइन थीटा के दूसरे डेफिनेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो साइन थीटा का जो डेफिनेशन हम लोग हाई स्कूल या इंटरमीडिएट में यूज करते हैं वो यूनिट सर्कल पर आधारित होता है। कोऑर्डिनेट Geometry में यूनिट सर्कल का जो फॉर्मूला हम लोग पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं x square plus y square equals to one, जहाँ एक्स स्क्वायर किसी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट है और वाई जो है किसी पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है। तो ये जो यूनिट सर्कल है इसका मतलब कि इस सर्कल का जो रेडियस है ये वन है। अगर मान लीजिए कोई पॉइंट है इस सर्कल पर, तो ये पॉइंट जो एंगल बनाता है एक्स एक्सिस, उसे हम लोग थीटा रेडियन में मेज़र करते हैं। इससे पहले हम लोग देख लें कि रेडियन क्या होता है। तो रेडियन का जो फॉर्मूला होता है थीटा इक्वल टू होता है एस बाय are, जहाँ एस जो है आर्क लेंथ है और आर रेडियस. चूँकि यहाँ पर रेडियस वन है इसलिए ये एस के बराबर हो जाएगा। यानी कि जो भी आपको रेडियन लेना है आपको इस पॉइंट से उतनी दूर चलना होगा। मान लीजिए रेडियन वन लेना है तो आपको इस पॉइंट से वन यूनिट चलना होगा, तो वो एंगल उतना हो जाएगा। और एंगल माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी कुछ भी हो सकता है। आपको जितना एंगल चलना है आप इस पर गोल गोल चक्कर लगाते रहें, आपको उतना एंगल मिल जाएगा। तो मान लीजिए हंड्रेड रेडियन आपको चल मेज़र करना है इस यूनिट सर्कल पे, तो आप इसे उतनी बार रोटेट करें जब तक आप हंड्रेड यूनिट ना पूरा कर लें। उसी तरह निगेटिव एंगल भी इसमें डिफाइन किया जा सकता है। कैसे? तो जब हम उल्टी दिशा में चलेंगे तो हमारा एंगल क्या होगा, हमारा एंगल निगेटिव होगा। तो इस तरह जो एंगल की जो वैल्यू हो सकती है वो हो सकती है माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच। और इसमें जो साइन थीटा और कॉस थीटा दिया जाता है वो दिया जाता है किसी पॉइंट पर ये जो एंगल बनता है थीटा, इसका जो इस पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो होता है कॉस थीटा और वाई कोऑर्डिनेट होता है साइन थीटा। यानी कि इस यूनिट सर्कल पे किसी पॉइंट का अगर कोऑर्डिनेट एक्स एंड वाई है तो इस पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट दिया जाता है वो दिया जाता है कॉस थीटा से, जबकि वाई कोऑर्डिनेट दिया जाता है साइन थीटा से। और इसमें भी हम लोग बड़ी आसानी से अपना जो बेसिक फार्मूला देख सकते हैं, sine square theta plus cos square theta equals to y square plus x square, और चूंकि ये यूनिट सर्कल है इसलिए ये हो जाता है वन। अब इस डेफिनेशन में फ़ायदा क्या है? इस डेफिनेशन में फ़ायदा है हम साइन किसी भी रियल नंबर माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के लिए डिफाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो डेफिनेशन है ये हमारी जो साइन की जो एक इम्पॉर्टेंट आइडेंटिटी है साइन और कॉस की, उसे भी एक्सटेंड करता है। यानी ये जो आइडेंटिटी जो पहले जीरो से लेकर नाइन्टी तक के लिए ट्रू थी, अब ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के सारे वैल्यू के लिए ट्रू है। तो अब आप इस मेथड से किसी भी एंगल का साइन निकाल सकते हैं। अब इस सर्कल में एक पीरियोडिसिटी है टू पाई की। हम लोग जानते हैं कि टू पाई चलने के बाद हमारा एंगल जो होता है वो सेम हो जाता है। तो आप किसी भी एंगल को टू पाई से मॉडुलस लेकर, यानी उसके मल्टीपल को हटाकर, आप उसका साइन और कॉस निकाल सकते हैं। तो ये इस डेफिनेशन का फ़ायदा है और इसमें बहुत सारी सिमेट्रीज़ हैं, आप देख सकते हैं। इस सर्कल में जो सिमेट्री है उसका यूज़ करके हम लोग बहुत सारे और आइडेंटिटी निकाल सकते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं कि अगर हम लोग इधर थीटा एंगल लें तो यानी ये एंगल कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा पाई माइनस थीटा, तो ये एंगल हो जाएगा पाई माइनस थीटा। और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि इसका जो वाई कोऑर्डिनेट है ये बिल्कुल सेम है, और इसलिए साइन थीटा बराबर होता है साइन 180 या पाई माइनस थीटा। तो ये जो सर्कल की जो सिमेट्री है इससे हम लोग बहुत सारी आइडेंटिटी ड्राइव कर सकते हैं। तो ये इस यूनिट सर्कल की मदद से साइन और कॉस और अदर ट्रिगोनोमेट्री आइडेंटिटी को समझने का फ़ायदा है। आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you. अब हम लोग समझते हैं इस डेफिनेशन के लिमिटेशंस को। तो ये डेफिनेशन रियल नंबर्स पे बहुत अच्छे से काम करता है क्योंकि ये जो है सारे रियल नंबर के लिए डिफाइंड है और साथ ही साथ ये बहुत सारी आइडेंटिटी को समझने में हेल्प करता है। लेकिन प्रॉब्लम हमें तब होती है जब हम कॉलेज में जाते हैं और कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में। तो ये जो डेफिनेशन है, चूँकि कोई एंगल, जैसे मान लीजिए कॉम्प्लेक्स नंबर कैसा होता है, x plus I times y, तो चूंकि किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का एंगल नहीं होता है, मान लीजिए व्हाट इज आई एंगल, तो ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है कॉम्प्लेक्स नंबर के एंगल का, तो हम लोग इसका साइन नहीं निकाल सकते हैं। और इसलिए हमें इस डेफिनेशन को भी एक्सटेंड करने की ज़रूरत है और हमें एक नए डेफिनेशन की आवश्यकता होगी। तो कॉलेज में जो डेफिनेशन साइन का यूज होता है यानी मेनली कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में, वो दिया जाता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन की मदद से। और Sine जेड जो डिफाइंड होता है वो होता है e to the power i z minus e to the power minus i z divided by two i. और कॉस जेड को डिफाइन किया जाता है e to the power i z plus e to the power minus I z divide by two. और ये जो डेफिनेशन है ये ऑयलर्स के फॉर्मूला पे आधारित है कि e to the power i theta cos theta plus I sine theta होता है। और इसे आप अरेंज करके इसका कॉन्जुगेट लेकर आप लोग देख सकते हैं। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में जब हम लोग Sine और कॉस की बात करते हैं, हम लोग इसी डेफिनेशन की बात करते हैं। हम लोग ना तो एंगल वाले यूनिट सर्कल वाले डेफिनेशन की बात करते हैं, ना हम लोग पी बाई एच की बात करते हैं। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में जब भी हम लोग Sine और कॉस को रेफर करते हैं या अदर trigonometric function को, तो वो इसी तरह डिफाइंड होता है। अब इनके रेशियो से टेन डिफाइन होगा, यानी टेन जेड कैसा होगा, तो sine z divided by cos z, यानी दिस बाय दिस। अब हम लोग अपने जो पुरानी आइडेंटिटी है sine square z plus cos square z, इसे प्रूफ करने का कोशिश करते हैं। तो ये हो जाएगा e to the power i z minus e to the power minus I z divide by two i का whole square plus e to the power i z plus e to the power minus I divide by two का होल स्क्वायर। तो इसे हम लोग लिख सकते हैं वन बाई टू आई का स्क्वायर हो जाएगा फोर आई स्क्वायर, और आई स्क्वायर होता है माइनस वन, इसलिए ये हो जाएगा माइनस फोर। और इसे हम लोग लिख सकते हैं e to the power I z का स्क्वायर यानी two I z plus e to the power minus I z का स्क्वायर यानी e to the power minus two I z plus two times e to the power I z into e to the power minus, sorry यहाँ पर माइनस साइन होगा, प्लस यहाँ पर हो जाएगा one by four e to the power I z का स्क्वायर हो गया e to the power two I z plus e to the power minus two I z plus two times e to the power I z into e to the power minus I z. अब देखिए इस दोनों का साइन अलग अलग है, अपोजिट है, तो ये कैंसिल हो जाएगा इससे, ये कैंसिल हो जाएगा इससे, और ये और ये हो जाएंगे ऐड, क्योंकि यहाँ पर माइनस साइन और माइनस साइन आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हो जाएगा four divide by four e to the power I z into e to the power minus I z, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और ई ये हो जाएगा e to the power I z minus I z, क्योंकि बेस सेम है, e to the power zero equals to one. तो इवन कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में भी जो हमारा फॉर्मूला है sine square z plus cos square z equal to one valid होता है। तो इस तरह हम लोग जो Sine function है उसका अलग अलग डेफिनेशन अप्लाई करते हैं कि वो कहाँ पर यूज हो रहा है। अगर स्कूल में है राइट एंगल ट्रायंगल से काम हो सकता है। अगर थीटा की वैल्यू जीरो से नाइन्टी के बीच है तो हम लोग पी बाई एच वाला फार्मूला यूज कर सकते हैं। जबकि अगर थीटा किसी रियल वैल्यू के लिए डिफाइन है आर्बिट्री तो हम उसे यूनिट सर्कल का यूज़ करके डिफाइन करते हैं। जबकि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में हम लोग एक्सपोनेंशियल फंक्शन का यूज़ करके साइन, कोसाइन और अदर trigonometric function को डिफाइन करते हैं। Thank you very much.